अगर दोस्तों आपने मेरे बताए अनुसार सोया भी इनका सेवन कर लिया ने तो आपकी बोडी में इतने जबरदस्त और बैतरिन फायदे देखने को मिलेंगे कि कभी आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा चाहे आपकी बोडी में कैसी भी कमजोरी हो किसी भी तरह की कमजोरी हो उसे दूर करके आपके सरीर को फोलाद बना देगा साथ ही आपके सरीर में अगर खून की कमी है उसे भी दूर करके हमेशा हमेशा के लिए खून की कमी सरीर में नहीं होने देगा उसके साथ ही आपके हाथ में, पैरों में, जोडों में, कमर में, पीट में अगर दर्द की प्रोबलम है तो यह उसे भी हमेशा के लिए दूर कर देगा अगर आपके सरीर में कैलसियम की कमी रहती है तो यह उसे भी दूर करने का काम करता है तो आईए दोस्तों जानते हैं बिना टाइम वेश्ट किये बस आपको सोया बिन खाने का सही तरीका पता होना चाहिए बहुती छोटी वीडियो रहने वाली है तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना अगर दोस्तों आपको ये जानकारी जरा सी भी पसंद आई हो तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक और सेयर कर दीजिएगा क्योंकि आपके एक लाइक से मेरा मोटिवेशन अप होता है और मैं आपके लिए नई नई जानकारियां लेकर आता रहता हूँ अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर दबा देना दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि सोया बीन के इतने जबरदस्त इतने बैतरिन फायदे हैं कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा तो सबसे पहले जानते हैं सोया बीन खाने के फायदों के बारे में आपकी बोडी में अगर खून की कमी रहती है कैल्सियम की कमी रहती है या फिर हात पैरों में जोडों में बदन में दर्द की प्रोब्लम रहती है आपकी बोडी में कहीं भी दर्द हो उसे सोया बीन खाने का सही तरीका हमेशा हमेशा के लिए खतम कर देगा उसके साथ ही अगर आपकी बोडी में सारीरिक कमजोरी मैसूस होती है उसे भी यह हमेशा हमेशा के लिए दूर कर देगा चाहे इस्तरी हो या फुरुस दोनों ही इसे सम्मान मात्रा में ले सकते हैं तो आईए जानते हैं आपको इसका किस परकार सेवन करना है 50 गराम सोया बीन रात को सोने से पहले पानी में बिगो दें लगबग 12 गंटे बीगने के लिए रख दें सुबह सोया बीन को मसल कर उसका छिलका उतार कर फैंक दें अब सोया बीन को मिक्स की साइता से बारिक पीस लें इसमें आदा लीटर पानी मिला कर अच्छी तरह छान लें अब सोया बीन के दूद को हिलाते हुए गरम कर लें नहीं हिलाने पर दूद चिपक सकता है नहीं कर सकते तो आप इसका दही बना कर भी खा सकते हैं। प्योग का यह सबसे अच्छा फायदेमंद तरीका है। सोयाबीन खाने का यह तरीका हमारी रिदे को स्वस्त रखने में हमारी मदद कर सकता है। और हमारी मान स्पेशियों को भी मजबूत बना देगा। सोया बीन में पाया जाने वाला फाइबर हमारे सरीर की कोलेस्ट्रोल मात्रा को नियंतरित करता है और हमें रिदे रोग होने से बचाता है रोजाना सोया बीन खाने से सोया बीन में पाये जाने वाले तत्वे हमारी हड्यों को मजबूत बनाते हैं हड़ियों की कमजोरी सोया बीन का दूद पीने से हमेशा हमेशा के लिए खतम हो सकती है सोया बीन में कोपर और आईरन बहुती ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है कोपर और आईरन हमारे खून की कमी को दूर करने में हमारी मदद करते हैं कम से कम आप एक महीने तक सोया बीन का दूद जरूर सेवन करें अगर आपने लगातार एक महीने तक इस नुष्खे को अपना लिया तो आपकी बोडी में आपको बहुती जबरदस्त बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे दोस्तों उमीद करता हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी है आप इस वीडियो को लाइक करें सेयर करें साथ ही इस यूटूब चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल भी ने भूले